Hello students, welcome to class. आज की क्लास में हम लोग जानेंगे class tenth chapter 12 electricity से अपने NCERT के क्वेश्चन, जिसमें हम लोग कवर करेंगे क्वेश्चन नंबर वन से लेकर के क्वेश्चन नंबर फाइव तक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। तो ये देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर वन में क्या दे रखा है और क्या चीज़ें इसमें हमसे पूछी गई। क्वेश्चन नंबर वन करें कि piece of wire of resistance R is cut into five equal parts, these parts are then connected in parallel. If the equivalent resistance of this combination is R dash, then the ratio of R by R dash is. तो इसमें हमको बताना है कि फाइव एक लेंथ की वायर है, उसको फाइव इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दिया जा रहा है, फिर उनको क्या किया जा रहा है कि रेजिस्टेंस के थ्रू क्या किया जा रहा है, कनेक्ट किया जा रहा है, यानी रजिस्टर को क्या किया जा रहा है, कनेक्ट किया जा रहा है। तो उसका हम लोग को क्या बताना है, रेशियो बताना है कि आर बाई आर डैश में उसका कॉम्बिनेशन का क्या रेशियो निकलने वाला है। तो इसको सबसे पहले हम लोग, आप लोग जान रहे हैं कि आपका फॉर्मूला क्या है, उसको अगर आप लिखना चाहें तो आप लिख सकते हैं कि वो क्या हो जाएगा, R is equal to rho L by A. या आप जान नहीं जान रहे तो मैं आपको बता देता हूँ, ये रो क्या आपका है, इलेक्ट्रिक electricity कांस्टेंट है, या फिर कह सकते हैं ये आपका कांस्टेंट रहने वाला है। दूसरा आपका क्या है, लेंथ की बात की जाए, ये जो तीसरा है आपका ये क्या है, क्रॉस सेक्शन एरिया है। अब इसमें हम लोग बात कर लेते हैं कि जो हम लोग को फाइव इक्वल पार्ट्स में डिस्ट्रीब्यूट करना है, तो इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं कि हम लोग बात कर सकते हैं resistance, resistance of a piece of length. जैसे कोई भी एक कोई भी चीज़ रहती है उसको जब आप टुकड़ों में डिवाइड करते हैं तो उसको क्या करते हैं, one by two, one by three, one by four, one by five, ऐसे जब डिवाइड करते हैं तो वैसे सेम यहाँ पर भी क्या किया गया, डिवाइड किया गया है। तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं कि इसको हम लोग लिख सकते हैं कि इसकी जो टोटल लेंथ है, let suppose L by five लिख लेते हैं। तो एल बाई फाइव को जो हम लोग क्या किस में डिवाइड कर रहे हैं, पहली बात तो रेजिस्टेंस को हम लोग डिवाइड कर रहे हैं, तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, is equal to R by five, कोई प्रॉब्लम नहीं। अब हम लोग को क्या करना है, अब हम लोग को पैरेलल में निकालना है, क्योंकि इसमें बात की गई पैरेलल में उसको क्या किया जाता है, कनेक्ट कर दिया जाता है। तो पैरेलल का फॉर्मूला आपका क्या रहता है, अगर आपको याद है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो मैं बता देता हूँ। One by R P is equal to one by R one plus one by R two plus one by R three, इस तरीके से सो ऑन चलते चला जाता है। तो इसमें हम लोग वही सेम चीज क्या करेंगे, अपने फॉर्मूले पर आगे बढ़ते हुए one by R P is equal to क्या हो जाएगा, one by R five plus one by R five plus one by R five. अब इसको बार बार लिखने का क्या मतलब है, क्योंकि इसको क्या किया गया, फाइव पीसेज में डिवाइड किया गया, टू टू फोर और एक plus one by R five. अब इसको क्या करेंगे, अब इसको हम लोग फाइव को ऊपर लेके चले जाते हैं, तो one by R P is equal to क्या हो जाएगा, five by R plus five by R और plus five by R plus five by R, ये इस तरीके से हो गया। अब हम लोगों को क्या इसका इक्विवेलेंट निकालना होगा, तो R P is equal to क्या हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव बाई आर हो जाएगा। अब इसको हम लोग क्या करते हैं, इस साइड लेके चले आते हैं, क्योंकि हम लोग को क्या निकालना है, आर बाई आर डैश का रेशियो निकालना है। तो वो क्या करेंगे, हम लोग इसको इधर लेके चले जाते हैं कि आर बाई आर पी कह लीजिए या फिर कह लीजिए कि आर बाई आर डैश, तो वो कितना हो जाएगा हमारा, ट्वेंटी फाइव हो जाएगा।
ये इधर चलाया तो ये कितना हो जाएगा 25। तो यही हमारा निकल गया कि आर बाई आर डैश का जो रेशियो कितना आता है 25 ओम आता है, ठीक है। इसमें देख लीजिए कौन सा ऑप्शन है आपका, हाँ, फोर्थ ऑप्शन है 25, ये आपका करेक्ट रहेगा, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग सेकंड क्वेश्चन देख लेते हैं। सेकंड क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, सेकंड क्वेश्चन कह रहा है कि which of the following term does not represent the electrical power in a circuit, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को भी सॉल्व करने के लिए हमको थोड़ी जगह चाहिए होगी, तो इसको पहले हम लोग क्या करते हैं, इरेज कर लेते हैं। पावर की वैल्यू आप लोग जान रहे हैं कि पावर का फॉर्मूला क्या होता है, P is equal to V I होता है, यानी कि P is equal to V into I होता है। अब ये तो सबसे पहली चीज़ हो गई कि देखिए आपके इसमें भी दे रखा है कि कौन सी चीज़ आपको नहीं है, इसमें कौन सा ऐसी जो फॉर्मूला है, कौन सा ऐसा फॉर्मूला है जो रिप्रेजेंट नहीं करता इलेक्ट्रिकल पावर को। तो पहला दे रखा है आपका आई आर स्क्वायर, दूसरा दे रखा है आई, पहला देखा दे रखा है आई स्क्वायर आर, दूसरा दे रखा है आई आर स्क्वायर, फिर तीसरा दे रखा है वी आई, एंड फोर्थ आपका दे रखा है वी स्क्वायर बाई आर. तो इसमें सबसे पहला जो फॉर्मूला ही है वो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि थर्ड ऑप्शन है वी आई। तो इसका मतलब ये तो सही है, मतलब ये सही है, पर इसमें ये ऑप्शन आपका नहीं होना। आगे हम लोग देखते हैं कैसे इसमें हम लोग और निकाल सकते हैं। जैसे आप लोग जानते हैं कि v is equal to भी क्या होता है, I R होता है। तो यहाँ पर हम लोग क्या लिख लिए कि v is equal to क्या हो गया, I R, I into R. तो अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग इस, इसमें इस फॉर्मूले को क्या कर सकते हैं, पुट कर सकते हैं कि आई आर इंटू आई, तो क्या हो जाएगा हमारा आई स्क्वायर आर. तो ये भी क्या हो गया, एक, एक हमको मिल गया कि देखिए इसमें एक दे रखा है कि हमारा आई स्क्वायर आर, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन भी क्या है, सही है, वो भी क्या कर रहा है, रिप्रेजेंट कर रहा है इलेक्ट्रिकल पावर। तो ये हो गया, दो हो गए हमारे पास। अब इसके बाद एक और होता है जो कि हम लोग क्या जानते हैं, I is equal to V by R. अब इसी को अगर हम लोग वो पलट दें तो क्या हो जाएगा, I is equal to V by R. अगर हम लोग फिर इसी फॉर्मूले में P is equal to V I वाले फॉर्मूले में इसी को फिर से पुट करते हैं तो क्या हो जाएगा, V into V by R. तो P is equal to हमारा क्या हो जाएगा, वी स्क्वायर बाई आर. तो ये भी आप देख रहे हैं कि फोर्थ ऑप्शन हमारा दे रखा है वी स्क्वायर बाई आर. तो यानी कि इसमें बचा कौन सा, सिर्फ एक ऑप्शन आपका बच रहा है, वो क्या है, I R square. I R square वाला क्या है, वो रिप्रेजेंट नहीं करेगा पावर को, ठीक है। ये आपके सामने है जो आपका दे रखा है ये और ये, ठीक है। अब जो बचा हुआ है वही क्या है, रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है पावर को। अब आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड पे। क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कर रहे हैं, electrical bulb is rated to 20 volt and 100 watt. What is, uh, what is operated on 110 volt? When it is operated on 110 volt, the power consumed will be. तो पावर कंज्यूम हमको बताना है 110 वोल्ट पर। तो इसको सबसे पहले हम लोग क्या कर लेते हैं, इरेज कर लेते हैं। इसको सबसे पहले हम लोग क्या कर लेते हैं, इरेज कर लेते हैं। और अभी अभी आपने जाना है कि पावर का फॉर्मूला भी क्या हो सकता है, that is P is equal to V square by आर हो सकता है आप लोग अभी भी जाने हैं। तो इसमें हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले वैल्यूज़ को पुट कर लेंगे कि क्या क्या चीज़ हमको दे रखी, क्या क्या चीज़ हमको नहीं दे रखी है। सबसे पहला जो है, सबसे पहला हमको दे रखा है कि बल्ब की जो वोल्ट है वो कितना दे रखा है, पावर कितना दे रखा है वो कितना है, 220 वोल्ट है। और पावर हमको क्या करनी है, इसमें 100 वॉट की पावर है। तो सबसे पहले हम लोग इसको ऐसे निकाल लेते हैं, क्योंकि हमको पहले क्या निकालना होगा, रेजिस्टेंस। तो रेजिस्टेंस का formula R is equal to V square by P कर लेते हैं। तो R is equal to V की वैल्यू हमारी कितनी है, 220 है। 220 इंटू टू ट्वेंटी कर लेते हैं। और पावर हमारा कितना दे रखा है, 100 वॉट दे रखा है। तो 100 वॉट इसमें पुट करके इसकी वैल्यू हम लोग आर रेजिस्टेंस निकाल लेते हैं। 22 इंटू ट्वेंटी टू करना है तो इसको 44 मत कर दीजिएगा, क्योंकि 22 इंटू टू नहीं है, 22 है। तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारी, 484 हो जाएगी। कितना ओम, इस ओम को लगाना मत भूलिएगा, क्योंकि अब आपका जो पेपर होने वाला है वो पेपर आपका कैसा होगा, थ्योरिकल फॉर्म में, थ्योरेटिकल फॉर्म में होगा, यानी कि अब वहाँ पर आपको लिखना है। तो इसलिए जो एसआई यूनिट्स है उनको आप बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अब हम लोग। यहाँ से तो हमारा रेजिस्टेंस निकल गया, पर ये रेजिस्टेंस हमको किसके लिए निकालना है, जब, जब क्या होगा, when it is operated on 110 volt. इसको अब आप लोग अगर लिखना चाहें तो लिख सकते हैं कि when, uh, it is operated, operated on 110 volt, then क्या होगा। अब आप लोग जान रहे हैं, अब इसी की जगह हम लोग वैल्यू को पुट कर देंगे कि हमारा फॉर्मूला क्या है, हमारा फॉर्मूला है P is equal to V square by R. अब इसमें पावर हम लोग को पता है कि पावर हम लोगों की न, क्या निकालनी है, ठीक है। V की वैल्यू हमारी कितनी दे रखी है, V की वैल्यू आप लोग जान रहे हैं कि अब है हमारी 110, पहले कितनी थी 20, 20, अब हम लोग की वैल्यू हो गई कितनी 110 इंटू 110। और रेजिस्टेंस आप लोग जान रहे हैं हमारा कितना है 484। और पावर हम लोग को कितनी निकालनी है ये जानना है। अब इसको हम लोग क्या करते हैं, सिंपली क्या करते हैं, सिंपल करने की कोशिश करते हैं कि इसको डिवाइड करके सिंपल कर दिया जाए। तो सबसे पहले इसको आप कर, काट, काट लीजिए कि 2 से 2 टू ज़ा फोर, टू फोर ज़ा एट एंड टू टू ज़ा फोर। उसके बाद टू फाइव ज़ा टेन, टू फाइव ज़ा टेन, ये हो गया। फिर इसको काट लीजिए टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर एंड टू वन ज़ा टू, और इसको फिर 55 आप इसको कर लीजिए, सिंपल हो गया। अब इसको हम लोग और, अ, साफ सुथरा दिखने के लिए fifty five into fifty five by one twenty one लिख लेते हैं। अब इसमें आप देखेंगे तो आपको कोई एक चीज़ नज़र आएगी कि, अ, जैसे आप लोग गेम वेम खेलते होंगे तो वहाँ पर आप देखते होंगे कि कोई भी आपका एनिमी आ रहा है तो उसका शेडो देख करके आप उस पर अटैक कर देते होंगे, आप जीत जाते होंगे। तो वैसे यहाँ पर भी आपको एक शेडो दिखाई देगी 11 की, इलेवन फाइव ज़ा फिफ्टी फाइव होता है। तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं कि इलेवन इलेवन ज़ा आपका कितना होता है 121, ठीक है, क्लियर। तो ये आपका कितना हो गया इलेवन फाइव ज़ा, अब इलेवन फाइव ज़ा फिर कितना हो गया 55। अब सिंपल हो गया आपका आंसर कि फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव ओम यहाँ पर आपका पावर कितना हो रहा है, कंज्यूम हो रहा है, ठीक है। ये जो हो गया, सॉरी 25 वॉट पावर है ना, 25 वॉट कंज्यूम हो रहा है। तो यहाँ पर आप बता सकते हैं कि क्या हो गया आपका आंसर, फोर्थ ऑप्शन आ गया आपका 25 वॉट। क्लियर? कोई भी डाउट होगा आप कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा, आपके डाउट को क्लियर किया जाएगा। इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं अपने फोर्थ क्वेश्चन पे। फोर्थ क्वेश्चन में क्या कह रहा है, two conducting wire of the same material and of equal length and equal diameter and first connected in series and then parallel in a circuit across the same potential difference. The ratio of the heat produced in series and parallel combination would be. Two conducting wires हैं, दो कंडक्टिंग वायर्स हैं, इसको हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहले इसको इरेज कर लेते हैं।
In audio.
तो देखिए क्वेश्चन में क्या दे रखा है कि जो मटेरियल है वो भी सेम है और फिर उसके बाद जो लेंथ है वो भी सेम है, तो इसका मतलब क्या पता चलता है, जो दोनों कंडक्टिंग वायर है, तो दोनों कंडक्टिंग वायर है वो क्या है, सेम है। तो इसका मतलब उसका रेजिस्टेंस भी क्या रहता है, इस तरीके से सेम निकल के आने वाला रहेगा। तो इसमें हम लोग देखते हैं कि कैसे इसमें क्या निकल के आता है रेशियो इसका। सबसे पहले हम लोग बात किसकी करेंगे, सीरीज की बात करेंगे, क्योंकि इसमें सबसे पहला जो बात की गई है सीरीज की बात की गई है। सीरीज में आप लोग जान रहे हैं कि रेजिस्टेंस ही जब हम लोग सीरीज में निकालते हैं तो वो क्या हो जाएगा हमारा आर प्लस आर, तो इज इक्वल टू क्या हो जाएगा टू आर। ये क्या हमारा सीरीज में रेजिस्टेंस निकल के आ गया दोनों कंडक्टिंग वायर का। अब इसके बाद हम लोग इसकी हीट निकाल लेते हैं, एच एस। एस लिखने का क्या मतलब है, जिससे पता चले कि किसकी बात हम लोग कर रहे हैं, सीरीज की बात कर रहे हैं। जिसका फॉर्मूला है वो क्या है, वी स्क्वायर बाई आर। अब आर के प्लेस पर हम लोग आर रेजिस्टेंस यहाँ पर रख देंगे तो वी स्क्वायर बाई क्या हो जाएगा टू आर. इसको हम लोग क्या रख लेते हैं, अपनी फर्स्ट इक्वेशन रख लेते हैं, क्योंकि हमको क्या निकालना है, सीरीज और पैरेलल के बीच का हमको क्या निकालना है, रेशियो निकालना है, ठीक है। इसलिए हम लोग यहाँ पर इसको फर्स्ट इक्वेशन रख लेते हैं। अब हम लोग बात करते हैं कि इसकी पैरेलल की, क्योंकि इसका तो हीट निकल गया कि हीट कितना डिसिपेट हो रहा है, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग निकालते हैं पैरेलल की। तो आप लोग जान रहे हैं कि आर पैरेलल में क्या हम लोग करेंगे कि one by R P is equal to क्या हो जाएगा हमारा one by R plus one by R, जिसको हम लोग क्या लिख सकते हैं कि टू बाई आर हो गया, ठीक है। अब ये टू बाई आर हो गया। अब इसका भी हम लोग को क्या निकालना है कि एच पी, तो इसका क्या हो जाएगा वी स्क्वायर बाई आर. अब इसके जगह पे हम लोग जब पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा वी स्क्वायर बाई आर. इसको उससे पहले एक चीज़ मैं भूल गया आपको बताना कि रेसिप्रोकल करना, कि आर पी का जब हम लोग इसको क्या करेंगे रेसिप्रोकल करेंगे तो क्या हो जाएगा आर बाई टू हो जाएगा, ठीक है। ये पॉइंट मिस हो गया था, इसको फिर हम लोग यहाँ से आगे बढ़ते हुए, ठीक है। अब ये क्या हो गया हमारा आर बाई टू, तो अब ये टू क्या चला जाएगा ऊपर हो जाएगा, इंटू हो जाएगा। तो इसको अगर हम लोग क्लियर लिखना चाहें तो क्या लिख सकते हैं two V square, two V square by R, ठीक है। ये क्या हो गया हमारी सेकेंड इक्वेशन हो गई। अब हम लोग क्या करेंगे कि from, from first equation to second equation, क्योंकि हम लोग को क्या निकालना है दोनों के बीच का रेशियो निकालना है। जब रेशियो निकालना है तो पहले किसकी बात की गई थी, सीरीज की बात की गई थी, H S by H P. तो हम लोग सीरीज की वैल्यू रख लेते हैं कि V square by two R into क्या हो जाएगा हमारा V two V square by R, तो ये क्या हो जाएगा ऊपर हो जाएगा R by two V square. अब इसको आप लोग देखेंगे, इसको सिंपली हम लोग ऐसे कट कर देते हैं, वन हो गई वैल्यू, आर की वैल्यू आर से आर कट जाएगा। तो सिंपल अब हमारे सामने क्या आ गया कि वन बाई टू इंटू क्या हो गया हमारा फोर, तो दोनों के बीच का रेशियो क्या निकल के आता है, दोनों के बीच का रेशियो निकल के आता है one is to four, as simple as that. अगर आपको इसमें कोई भी डाउट हुआ होगा तो आप कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। एक बार आप इसको आराम से पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, जिससे आपको आसानी हो सके इसको समझने में और नोट डाउन करने के लिए, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन क्या कह रखा है कि how is voltmeter connected in the circuit to measure the potential difference between two points. देखिए जो voltmeter है, जब voltmeter को कैसे कनेक्ट किया जाता है जिससे वो क्या करता है, मेजर करता है potential difference between two points. जब टू पॉइंट्स को मेजर करने के लिए यहाँ पे सिंपल उसका फिगर बना लेते हैं जिससे आपको आसानी से समझ में आ सके, ठीक है। लेट सपोज इस तरीके से है, यहाँ पर आपको क्या लगा हुआ है, रेजिस्टेंस लगा हुआ है, और यहाँ पर कोई भी battery से इसको क्या किया जा रहा है, पावर दिया जा रहा है। पर जब बात हम लोग कर रहे हैं किसकी, voltmeter की, तो voltmeter भी हमारे यहाँ पर क्या लगा हुआ है ऐसे यहाँ पर। क्यों इसको पैरेलल में क्यों लगाया जाता है, इसको सीरीज में क्यों नहीं लगाया जाता? इसलिए क्योंकि ये क्या करेगा, डिस्ट्रीब्यूट कर देगा, अलग-अलग कर देगा, वो सिर्फ और सिर्फ अपना ही निकालेगा और इसका नहीं निकालेगा, ठीक है। तो इसीलिए इसको सीरीज में न लगाकर इसको पैरेलल में लगाया जाता है। और दूसरी चीज़, और दूसरी चीज़ इसमें क्या रहती है कि जो voltmeter है आपका, voltmeter का जो positive terminal रहता है वो आपकी battery के positive terminal से मैच करते हुए लगाया जाता है, और जो इसका negative terminal रहता है वो हमेशा किसके, battery के negative terminal पर रखा जाता है, तभी ये potential difference सही निकालेगा। अगर इसको सीरीज में लगा दिया जाता तो ये सिर्फ और सिर्फ अपने ही, अपना ही निकालता, क्योंकि इसका जो potential difference है काफ़ी ज़्यादा रहता है इसका, या फिर कह सकते हो जो रेजिस्टेंस है वो इस रेजिस्टेंस से ज़्यादा रहता है, तो वो सिर्फ और सिर्फ उस अपना ही निकालता, इसका छोड़ देता। क्योंकि हमको क्या चाहिए, जो पैरेलल में जो रेजिस्टर लगा हुआ है उसका भी potential difference चाहिए, तो इसीलिए इसको भी हम लोग किस में लगाते हैं, पैरेलल में कनेक्ट करते हैं, ठीक है। कोई प्रॉब्लम होगी तो आप कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। इस वीडियो का कोई भी पार्ट आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करिएगा। Thank you.